हमने सारी तैयारी कर ली है। अब समय है वर्कपीस पर काम करने का। ऑपरेशन करने के लिए मशीन का स्विच ऑन करें। कंट्रोलर बूट होगा। जॉगर का इस्तेमाल करके मशीन हेड को ज़ीरो पोजीशन पर लाएँ। कंट्रोल पैनल का इस्तेमाल कर मशीन को इस पॉइंट पर रीसेट करें। मशीन रॉ मटेरियल को कट करने के लिए इस पॉइंट को स्टार्टिंग पॉइंट की तरह लेगी। मशीन के ऑपरेशन के लिए एक बार सभी कमांड्स की सामान्य जाँच कर लें। इमरजेंसी स्विच भी जाँच लें। किसी दुर्घटना की स्थिति में मशीन को तुरंत बंद करने के लिए इस लाल रंग की इमरजेंसी स्विच का उपयोग करें। कटर्स के मैगजीन की जाँच करते हुए आगे बढ़ें। जब इस बात की पुष्टि कर लें कि इससे सभी आवश्यक कटर्स व टूल लोड किए जा चुके हैं, तब एक डमी रन लें। यहाँ पर आपको प्रत्येक कटर को दिए गए मैगजीन स्लॉट नंबर को भी लिख लेना है। पार्ट प्रोग्राम के संदर्भ में प्रत्येक कटर की पोजीशन की जाँच कर लें। वर्कपीस को रखने से पहले आपको उसे अच्छी तरह साफ़ कर लेना चाहिए, ताकि उस पर लगा कचरा या अशुद्धियाँ निकल जाएँ। हमेशा याद रखें कि वर्कपीस पर लगी गंदगी व कचरे की वजह से आपका कट प्रतिकूल रूप से प्रभावित होता है। वर्कपीस को वाइस के जॉस के बीच में रखें, ठीक है? यदि आवश्यक हो तो लेवल बढ़ाने के लिए पैकिंग का इस्तेमाल करें। ये बहुत आवश्यक है कि ऑपरेशन शुरू करने से पहले सभी संबंधित सामग्रियों को अच्छी तरह से साफ़ किया जाए। इससे ऑपरेशन करते समय कटर को कोई परेशानी नहीं होती और ऑपरेशन के दौरान कोई अवरोध भी उत्पन्न नहीं होता है। पैकिंग को सेट करने से पहले उसे अच्छी तरह से साफ़ कर लें। वर्कपीस को साफ़ कर लेने के बाद आप उसे पैकिंग के ऊपर रखें। वर्कपीस को कसते जाएँ। वाइस जॉस को टाइट करने के लिए वाइस हैंडल का इस्तेमाल करें।
पकड़ को और मज़बूत करने के लिए नायलॉन की हथौड़ी का उपयोग करें। इससे धीरे धीरे वाइस हैंडल को ठोकें। हैंडल को तब तक ठोकें जब तक कि वर्कपीस अच्छी तरह व मजबूती से सेट न हो जाए। हाथ से खिसकाने पर वर्कपीस खिसकना नहीं चाहिए। अगला चरण है वर्कपीस को X और Z axis के साथ अलाइन या संरेखित करना। स्पिंडल पर होल्डर के साथ पॉपी डायल गेज रखें। वर्कपीस को स्पिंडल की लाइन में लाएँ। मशीन हेड को तब तक नीचे की तरफ़ करते जाएँ जब तक कि poppy dial gauge feeler workpiece की सतह को न छू ले। वर्कपीस को मूव करें और देखें कि क्या रॉ मटेरियल सीधा सेट किया हुआ है। इसे धीरे धीरे एक्स एक्सिस के समानांतर मूव करें। डायल में नीडल या सुई का मूवमेंट देखें, जो ये दर्शा रहा है कि वर्कपीस सीधा नहीं है। आप पॉपी डायल गेज की रीडिंग देखने के लिए शीशे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि ज़रूरी हो तो वाइस या वर्कपीस की आवश्यक एडजस्टमेंट करें। इसी तरह Z axis की भी सेटिंग करें। ये सुनिश्चित करें कि वर्कपीस का फेस उसके कॉरस्पॉन्डिंग यानी कि संगत अक्ष के बिल्कुल समानांतर हो। जब आपको इस बात की पुष्टि हो जाए कि आपने सभी सेटअप ठीक तरह से कर लिए हैं, तब आप पहला ऑपरेशन शुरू कर सकते हैं, ठीक है? ऑपरेशन के क्रम के अनुसार सबसे पहले सरफेस मिलिंग ऑपरेशन शुरू करें। टूल चेंजर पार्ट प्रोग्राम के अनुसार ही काम करता है और वो ऑटोमेटिकली उपयुक्त कटर चुनता है। यहाँ इसने मैगजीन में से सरफेस मिलिंग कटर चुना है और स्पिंडल में लोड कर दिया है।
सही तरह से कट करने के लिए आपको surface milling cutter tool offset position में सेट करना होगा। धीरे धीरे सरफेस मिलिंग कटर को वर्कपीस की सतह के संपर्क में लाएँ। कंट्रोलर में मैन्युअली टूल्स ऑफसेट पोजीशन में सेट करें। इससे मशीन को टूल के टिप की लोकेशन की जानकारी मिलती है और कटिंग ठीक तरह से हो पाती है। यदि आप गलत टूल ऑफसेट सेट करते हैं तो मशीन में अलार्म बजने लगता है और वो ये एरर मैसेज दिखाती है। यहाँ ये अलार्म दर्शा रहा है कि ऑपरेटर ने संभावित सेट डेप्थ से अधिक डेप्थ ले ली है। ऐसे समय ऑपरेटर को ऑफसेट सेटिंग ठीक करनी चाहिए, जिससे एरर निकल जाए। प्रोग्राम फिर से शुरू करें और सरफेस मिलिंग ऑपरेशन शुरू करें।
पार्ट प्रोग्राम ऑटोमेटिकली शीतलक के प्रवाह को बनाए रखता है, जिससे कटे हुए हिस्सों को बहुत ज़्यादा गर्म होने से बचाया जा सके। यदि आपको लगता है कि कटर बहुत गर्म हो गया है तो आप मैनुअली भी शीतलक का इस्तेमाल कर सकते हैं। सरफेस किया हुआ वर्कपीस इस तरह दिखाई देता है। देखिए। ऑपरेशन के क्रम का अनुसरण करते हुए अब स्टेप कटिंग ऑपरेशन की तैयारी करें। Tool changer automatically surface milling cutter को एंड मिल कटर से बदल देगा। आगे बढ़ते हुए manually tool offset position set करें। एंड मिल कटर को वर्कपीस के बिल्कुल पास में ले आएँ ताकि वो वर्कपीस को छू सके। अब एंड मिल कटर और वर्कपीस के बीच में कागज़ का एक टुकड़ा इंसर्ट करें। कंट्रोलर में इस पोजीशन को टूल ऑफसेट के रूप में सेट करें। प्रोग्राम शुरू करें। मशीन ऑटोमेटिकली वांछित आकार में बाहरी सतह को काटना शुरू कर देगी। ऑपरेशन के दौरान वर्कपीस इस तरह दिखाई देगा।
फ़र्स्ट स्टेप कटिंग ऑपरेशन के बाद वर्कपीस इस तरह दिखाई देगा, ठीक है ना? प्रोग्राम एक बार फिर से शुरू करें। अब सेकंड यानी कि दूसरा स्टेप कटिंग ऑपरेशन करें। पहले वाले ऑपरेशन में मिलिंग कटर ने एक आयताकार स्टेप काटा था, परंतु इस बार हमने एंड मिल कटर की मदद से वर्कपीस की एक साइड को आयताकार आकार दिया है और दूसरी साइड को वृत्ताकार में काटा है। आप देख सकते हैं कि इस स्टेप कटिंग ऑपरेशन के लिए एक ड्राई रन चल रहा है। अब वास्तविक कटिंग हो रही है। इस स्टेज पर वर्कपीस इस तरह दिखाई देता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसके दो कोने छूट गए हैं। प्रोग्राम फिर से शुरू करें ताकि डिज़ाइन के अनुसार वर्कपीस के अवांछित कॉर्नर चेफ यानी कि रगड़ कर सकें।
अब स्लॉट कटिंग ऑपरेशन की ओर बढ़ते हैं। चलिए एक बार फिर से टूल चेंजर ऑटोमेटिकली इस एंड मिल कटर को इससे छोटे व्यास वाले एंड मिल कटर से बदल देगा। जैसा कि आपने ध्यान दिया होगा कि हम अब जिस एंड मिल का इस्तेमाल करने वाले हैं, वो हाई स्पीड स्टील से बना हुआ है। जबकि हमने पहले जो एंड मिल कटर इस्तेमाल किया था, वो कार्बाइड बिट्स का था। कटर बदलने के बाद हर बार टूल ऑफसेट सेट करना याद रखें। मशीन ऑटोमेटिकली वांछित आयामों के अनुसार स्लॉट कट कर देगी। मशीन द्वारा वांछित कट कर लेने के बाद वर्कपीस इस तरह का दिखाई देगा। क्योंकि इंजीनियरिंग ड्राइंग के अनुसार वर्कपीस में एक बोर भी चाहिए, इसलिए आपको पहले सेंटर ड्रिलिंग ऑपरेशन करना होगा और उसके बाद ड्रिलिंग ऑपरेशन करना होगा। Tool changer end mill cutter को सेंटर ड्रिल से बदल देगा। ये ड्रिल्ड होल के बाद में कटर को गाइड करेगा ताकि वांछित होल किया जा सके।
सेंट्रल ड्रिलिंग ऑपरेशन के लिए टूल ऑफसेट सेट करें। मशीन को आवश्यक पायलट होल ड्रिल करने दें। अब ट्विस्ट ड्रिल की मदद से ड्रिलिंग ऑपरेशन करें। मशीन का डिज़ाइन ही इस प्रकार का है कि वो इतना बड़ा होल ड्रिल करेगी कि उसमें बोरिंग ऑपरेशन के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला कटर आ सके। बोरिंग ऑपरेशन के लिए फिर से टूल बदला जाएगा। यहाँ हम उसी एंड मिल कटर का इस्तेमाल करेंगे जिसका उपयोग हमने स्लॉट कटिंग ऑपरेशन के लिए किया था, इसलिए किसी भी ऑफसेट सेटिंग की आवश्यकता नहीं है। एक बार जब मशीन में एंड मिल कटर सही जगह पर रख दिया जाएगा तो वो ऑटोमेटिकली बोरिंग ऑपरेशन शुरू कर देगा। जब सभी ऑपरेशन पूरा हो जाए, तब वर्कपीस को निकाल लें। वाइस जॉस को खोलने या ढीला करने के लिए वाइस हैंडल का उपयोग करें। वाइस हैंडल को नायलॉन की हथौड़ी से ठोकें। ऐसा करने से वाइस की पकड़ ढीली हो जाएगी।
आराम से जांच लें कि सभी आयाम बराबर हैं या नहीं। वर्नियर कैलिपर की मदद से एक बार फिर से जांच लें कि सभी आयाम इंजीनियरिंग ड्राइंग के अनुसार हैं या नहीं। एक वर्कपीस को फाइनल प्रोडक्ट तक पहुँचाने के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण चरणों को यहाँ संक्षेप में दिया गया है। चरण एक, मशीन स्विच ऑन करें। चरण दो, होम पोजीशन सेट करें। चरण तीन, मैगजीन जांच लें। चरण चार, वर्कपीस सेट करें। चरण पाँच, वर्कपीस अलाइन करें। चरण छह, सरफेस मिलिंग ऑपरेशन सेट करें। चरण सात, टूल ऑफसेट करें। चरण आठ, फर्स्ट स्टेप कटिंग ऑपरेशन शुरू करें। चरण नौ, टूल ऑफसेट करें। चरण दस, सेकंड स्टेप कटिंग ऑपरेशन करें। चरण ग्यारह, स्लॉट मिलिंग ऑपरेशन करें। चरण बारह, टूल ऑफसेट करें। चरण तेरह, सेंटर ड्रिलिंग ऑपरेशन करें। चरण चौदह, टूल ऑफसेट करें। चरण पंद्रह, ड्रिलिंग ऑपरेशन करें। चरण सोलह, बोरिंग ऑपरेशन करें। चरण सत्रह, वर्कपीस निकाल लें। चरण अठारह, आयामों को जांचें।